हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन हिंदुस्तान के एडिटोरियल से लिया गया है। आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई। आज हम डिक्टेशन के गति सीमा 80 से 100 शब्द प्रति मिनट रखेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक पाँच सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। हमारे शहर क्या रहने लायक हैं? अगर रहने लायक हैं तो कितने रहने लायक हैं? ऐसे प्रश्न जितने ज़रूरी हैं उतने ही ज़रूरी हैं इनके उत्तर। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने जो ताज़ा ग्लोबल लिक्विडिटी इंडेक्स की रिपोर्ट जारी की है, उसमें न केवल राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली बल्कि देश की व्यावसायिक राजधानी कहने वाली मुंबई भी फिसल गई है। जीवन अनुकूलता के पैमाने पर नई दिल्ली पिछले वर्ष की तुलना में छह स्थान गिरकर 118 नंबर पर पहुँच गई है, जबकि मुंबई 117 से 119वें स्थान पर खिसक गई है। दुनिया भर के 140 शहरों की विवेचना करते हुए यह रिपोर्ट बनाई जाती है, जिसमें स्थिरता, संस्कृति व परिवेश, स्वास्थ्य सेवा, मूलभूत ढांचा और शिक्षा जैसे पाँच पैमानों का उपयोग किया जाता है। इन पाँच पैमानों पर नई दिल्ली और मुंबई जैसे गौरव के प्रतीक भारतीय शहरों का गिरना न केवल दुखद है, बल्कि एक बड़ा विचारणीय प्रश्न है। हमें अपने अपने शहरों की इन पैमानों पर आंकना चाहिए। ईमानदार पड़ताल करें तो हमें पता लग जाएगा कि नई दिल्ली रहने के लिहाज से दुनिया का 118वां शहर कैसे बन गई है। यह भी तय करना होगा कि यहाँ से हमें और नीचे गिरना है या फिर ठोस कदम उठाने हैं, जिससे अगले वर्ष की रैंकिंग में हमारी स्थिति बेहतर हो जाए।
भारत एक विकासशील देश है। हमें ऐसे शहर चाहिए जो दुनिया को भारत आने के लिए मजबूर करे। जब हम अपने शहरों को रहने लायक बनाएँगे तो हम ज़्यादा निवेश और खुशी की सहजता से आमंत्रित कर सकेंगे। ऑस्ट्रिया के शानदार शहर वियना ने जहाँ अपने सर्वोच्च स्थान को कायम रखा है, वहीं ऑस्ट्रेलिया के चार, कनाडा के तीन, जापान के दो शहर दुनिया के टॉप दस रहने लायक शहरों में शामिल हैं। संघर्षों में फंसे सीरिया का दमिश्क शहर सबसे नीचे 140वें नंबर पर है। एशिया में ढाका का और कराची भी 138वें और 136वें स्थान पर है। ढाका और कराची की मजबूरी को समझा जा सकता है, लेकिन लोकतांत्रिक उदार नई दिल्ली और मुंबई की गिरावट यहाँ के नेतृत्व पर अपने आप में एक गहरी टिप्पणी है। यह अपने शहरों को संभाल कर संवार कर रखने में हमारी नाकामी पर भी एक मुहर है। हमारे शहर लगातार विस्थापन और पुनर्वास से गुजर रहे हैं। यहाँ स्थिरता नहीं के बराबर है। न हमें इनकी संस्कृति की चिंता है और न परिवेश की। लोग यहाँ खुद को कितना सुरक्षित महसूस करते हैं, यह बताने की ज़रूरत नहीं है। इनमें बड़ी आबादी ऐसी है जो मूलभूत चिकित्सा सेवा से भी वंचित है। सड़क, बिजली, पानी के मोर्चे पर भी समस्याएँ जितनी सुलझाई जाती हैं, उससे ज़्यादा उलझी नज़र आती हैं। बड़ी संख्या में ऐसे बच्चे हैं जो उचित शिक्षा से वंचित हैं। बेशक हमें Vienna, Melbourne, Sydney, Osaka, Calgary, Vancouver, Toronto, Tokyo, कोपेनहेगन, एडिलेड से सीखना चाहिए। इन शहरों ने रहवास के ऊंचे मुकामों को कैसे हासिल किया है। यह एक ऐसा मोर्चा है जहां जिम्मेदारी सामूहिक है। शहरों को रहने लायक बनाने के लिए जहां शासन प्रशासन के स्तर पर एकजुट होकर समेकित विकास के लिए काम करना होगा, वहीं नागरिकों को भी देखना होगा कि शहर को रहने लायक बनाने में उनका कैसा और कितना योगदान हो सकता है। स्टॉप। दोस्तों, अगर आपको डिक्टेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको हमारी पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Thank you so much, all the best for your exams.